बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। मैं Suraj Raj और आज के वीडियो देखने वाले हैं जो भी छात्र B.Sc 2nd semester में है उनके लिए हम Zoology का पेपर लेके आए हैं। 2022 का पेपर पूरा लीक हो चुका है। आप सभी छात्रों से कहना चाहेंगे कि जो जो क्वेश्चन मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ वही क्वेश्चन रट के चले जाना। और 85% प्लस मतलब कि 2022 के आप 10, टॉप 10 में आप आने वाले हैं। मतलब टॉप 10 का मतलब होता है द-, ऊपर से 10वें नंबर के बीच में आप आने और ऊपर से 10, टॉप 10 की लिस्ट में आप आओगे। समझ लेना, आप इन क्वेश्चनों को रट के चले जाना, आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है। किसी भी यूनिवर्सिटी से हो आप, यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से, बिहार से, उत्तराखंड से, किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, सेमेस्टर वाइज इसका भी है, सिलेबस सेम बिल्कुल सबका, किसी को कोई चेंजेस नहीं है। तो आप सभी लोग छात्रों से कहना चाहेंगे Paper Hacker को अभी सब्सक्राइब कर लो, दोस्तों को शेयर कर दो, क्योंकि जो क्वेश्चन हम बताते हैं वही पेपर में छप रहा है, छप रहा है, छप रहा है। तो जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, फटाफट वीडियो को सब्सक्राइब करो, चैनल को सब्सक्राइब करो पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करो अभी जल्दी से। चलो हाँ, अब देखो बात करने वाला है Zoology के पेपर के बारे में 2022 में क्या छप रहा है। ध्यान से देख लो, अपने बुक नोट्स गेस पेपर को टिक लगा लेना। यदि नहीं है आपके पास नोट्स वगैरह नहीं लेके आए, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि सर बहुत लंबा लंबा क्वेश्चन दे रखे हैं हमारे नोट्स में, तो आप हमारे नोट्स को डाउनलोड करो, बिल्कुल शॉर्ट में मिलेगा, शॉर्ट में नोट्स, बिल्कुल शॉर्ट में, एक बार पढ़ने से ही याद हो जाएगा, बना बना के लिख दोगे बाकी तो ठीक है, कोई चिंता नहीं है। देखो आप कैसे करने वाले हो, ध्यान से देखो, यहां बोला गया है कार्बोहाइड्रेट्स का वर्गीकरण। पहला क्वेश्चन ध्यान से देख लो, पहला क्वेश्चन रट के जाना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, पेपर में छप रहा है। कार्बोहाइड्रेट्स का वर्गीकरण, वर्गीकरण करेंगे तो तीन प्रकार का होता है कार्बोहाइड्रेट्स, तीन भागों में डिवाइड किया गया है। एक होता है मोनोसैकेराइड्स, एक होता है ओलिगोसैकेराइड्स, एक होता है पॉलीसैकेराइड्स। इन तीन भागों में डिवाइड किया गया है कार्बोहाइड्रेट्स को। किसको? तीन भागों में, उनके महत्व को, उनके गुण को तीन भागों में डिवाइड किया गया है। कार्बोहाइड्रेट्स का क्लासिफिकेशन तीन भागों में, मोनोसैकेराइड्स, ओलिगोसैकेराइड्स और पॉलीसैकेराइड्स, ठीक है। उसके बाद में है नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है जो लिपिडों का वर्गीकरण, मतलब कि जो लिपिड है उनका क्लासिफिकेशन करना है, ठीक है, और उनके गुणों के बारे में याद कर लेना है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। उसके बाद में है अमीनो अम्ल को पढ़ के जाना। अमीनो अम्ल क्या होते हैं, अमीनो एसिड के कितने प्रकार होते हैं, अमीनो एसिड के प्रकार भी आप याद करके जाएँगे। उसके बाद में है देखो नोमेनक्लेचर ऑफ क्लासिफिकेशन, मतलब से आपसे पूछेगा एंजाइम क्या होते हैं, एंजाइम के प्रकार के बारे में बताइए। एंजाइम क्या है, एंजाइम के प्रकार सबसे ज्यादा कोएंजाइम को पढ़ना और इपोएंजाइम को पढ़ना, एपोएंजाइम ये है और आइसोएंजाइम, ये तीन प्रकार के एंजाइम है जो सबसे ज्यादा पेपर में पूछे जाते हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण जो एंजाइम होता है वो पहला वाला होता है, जैसे कोएंजाइम, जिसे हम कोएंजाइम को सह एंजाइम भी बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। इसकी क्रिया विधि पूछी गई है कि एंजाइम की क्रिया किस तरीके से, क्रिया विधि सिद्धांत मतलब किस तरीके से वो हमारी बॉडी में क्रिया करता है एंजाइम, ठीक है, ये पूछा गया है। उसके बाद में एक है यहाँ क्वेश्चन देखिए, यहाँ बोला गया है मिके, अ, देखो यहाँ देखिए ये वाला देखो क्रेब्स जो चक्र है ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्रेब्स साइकिल, क्रेब्स साइकिल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप पढ़ के जाएँगे, ठीक है। अब उसके बाद में आपको क्या करेंगे, हो सके तो ये मेंटल साइकिल आप देख रहे हैं, जो मिकेल्स का मेंटल साइकिल है, इसको आप एक बार पढ़ लेना, यदि हो जाए या तो कर लेना और ना हो तो छोड़ देना, कोई बात नहीं, लेकिन ये पेपर में जरूर पूछा जाएगा। ये क्वेश्चन सब जो बता रहा हूँ ये सब क्वेश्चन लॉन्ग में आएंगे, ये क्वेश्चन लॉन्ग में आएंगे, ठीक है। ग्लाइको देखो, ग्लाइकोलिसिस के बारे में बात करें, इसका निर्माण कैसे होता है, बनाने की विधि, ये आपको लॉन्ग में क्वेश्चन बनेगा। एटीपी के निर्माण की बात करेंगे, शॉर्ट में क्वेश्चन बनेगा। विटामिन क्या होते हैं, इनके कारण के प्रकार के बारे में ये क्वेश्चन लॉन्ग में बनेगा। ये क्वेश्चन विटामिन क्या होते हैं, ए बी सी डी सबके बारे में आपको बताना है, विटामिन के बारे में, ये आपका लॉन्ग में क्वेश्चन बनने वाला है, ठीक है। उसके बाद में नीचे जाइए, इन सभी क्वेश्चनों के आंसर आप हमारी वीडियो के द्वारा माध्यम से देख पाएंगे, समझ पाएंगे। वीडियोस आपको Paper Hacker dot in website पर जाकर B.Sc 2nd semester पर टच कर कर वीडियो का लिंक आपको वहां मिल जाएंगे, आप उस पर टच कर वीडियो को प्लेलिस्ट में जा सकते हैं या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में भी जाकर देख सकते हैं। यूरिया चक्र क्या होता है, यूरिया चक्र क्रेब्स और कह सकते हैं ऑर्निथिन चक्र बोलते हैं इसको, ठीक है। तो यूरिया का साइकिल देख लेना, urea cycle is most important, ये आपका पूछा जाता है, एक बार इसको पढ़ के जाना। और यह है न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड क्या है, उसके जैविक महत्व, उनके घटक के बारे में आपको याद कर लेना है। मानव का पाचन तंत्र आप जानते हैं, ये क्वेश्चन इसकी संरचना की जब लॉन्ग पूरा क्वेश्चन लॉन्ग बनेगा जब आपको पूरा डायग्राम सहित पूछेगा तो, ठीक है। और देखो यहाँ देखो, यहाँ बोला गया है ऑक्सीजन का परिवहन रुधिर में कैसा होता है, ठीक है। Oxygen transport is most important question, oxygen का ट्रांसपोर्ट सबसे ज्यादा पूछा जाता है और कभी कभी पूछ लेता है कार्बोहाइड्रेट का परिवहन कैसे होता है हमारी बॉडी, लेकिन सबसे ज्यादा ऑक्सीजन का पूछा जाता है। ऑक्सीजन का रट के जाइए, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ दीजिए। हृदय का धक्का, हृदय की धड़कन, हृदय की धड़कन जानते हो, मतलब कि हार्ट बीट, जो हार्ट बीट होती है वो किस तरीके से, जैसे हृदय स्कंदन भी बोलते हैं इसको हिंदी में, इसका हृदय स्कंदन, हृदय धड़कन या फिर हार्ट बीट बोलते हैं। ये क्या है, इसका नियंत्रण कैसे किया जा सकता है, यदि ज्यादा हार्ट बीट ज्यादा दौड़ने लगे उसके बारे में क्या है। रक्त एक संयोजी ऊतक है, इस कथन की पुष्टि कीजिए। रक्त एक ऐसा है संयोजी ऊतक है, तो ब्लड is, ठीक है, टिश्यू कल्चर कह सकते हैं। इसका जो एक है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका कार्य और संबंध के बारे में भटक बता देना है। तो एक संयोजी ऊतक है, आपको सिद्ध करने के लिए बोलता है कि रक्त एक संयोजी ऊतक है, इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है, इसके बारे में आपको बताना होता है। तो उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाइए। रक्त स्कंदन क्या होता है, जैसे रक्त क्लॉटिंग भी बोलते हैं, रक्त का थक्का की क्रिया, मतलब रक्त का थक्का नहीं जम रहा है, बह रहा है हो तो आप क्या करेंगे, रक्त क्लॉटिंग के बारे में। मूत्र का निर्माण कैसे होता है, ठीक है, और नेफ्रॉन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में आता है बोरेन का कैप्सूल, बोरे कह सकते हैं बोमन का कैप्सूल, बोमन का कैप्सूल को पढ़ लेना, लार संगठन के बारे में पढ़ लेना, लार जो संगठन है उसके महत्व क्या होते हैं। और पीयूष ग्रंथि इज मोस्ट इंपोर्टेंट, पीयूष ग्रंथि के बारे में पढ़ के जाएंगे क्योंकि पेपर आपका बहुत अच्छा बनने वाला है। लैंगरहंस की दीपिकाओं के बारे में ये सब शॉर्ट में बनने वाले हैं, ये क्वेश्चन सब शॉर्ट में बनेंगे, ये जो क्वेश्चन बता रहा हूँ लास्ट में ये शॉर्ट में बनेंगे, ठीक है। और पेशी ऊतक मस्कल टिश्यू होता है उसके बारे में ये सब आपके शॉर्ट बनेंगे, ठीक है। न्यूरॉन के बारे में देख लेना, ये भी आपका शॉर्ट में बनता है। आपातकाल हार्मोन को हम थ्री एफ हार्मोन बोलते हैं, इन, जिसे इमरजेंसी हार्मोन बोलते हैं। ये आपका शॉर्ट में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। बस इतना पढ़ना है और आप देखेंगे कि 90% प्लस, मतलब कि आप टॉप 10 में आने वाले हो। टॉप 10 का मतलब होता है 2022 के एग्जाम में आप टॉप 10 में आने वाले हो, मतलब कि 10 ऊपर से 10वीं लिस्ट में आओगे यदि आप इन क्वेश्चनों को रट के चले जाते हो। आपको फेल करने वाला कोई नहीं है। आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा। अभी सभी को दोस्तों को शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। Thank you, bye bye, love you.